बहनों और भाइयों और मेरे सभी मित्रों, अभी तक मैंने कई वीडियो जोड़ों के दर्द, शरीर के समस्त दर्द, घुटनों का दर्द और हाथ पैरों का दर्द, अर्थटीज, गाउट, Sciatica के डाले हैं और उनमें बताया है किसी में दवा बनाकर, दवाओं के नाम भी मैंने बताए हैं, किसी में अर्थटीज का, जोड़ों के दर्द का तेल बनाकर भी मैंने बताया है। अभी दो दिन पहले मैंने एक जड़ दिखाई थी और उसका नाम भी मैंने बताया था। उसको पैर में बांधने से जोड़ों के दर्द, वायु रोग सब खींच लेती है वो जड़। आज मैं एक ऐसा नुस्खा लेके आया हूं। इस समय में मैं उल्लास नदी के किनारे खड़ा हूं और इसमें बहुत बड़े बड़े गड्ढे हैं। ये देखें नदी है। तो ये जो आपको ये मैं पेड़ दिखा रहा हूं, यहाँ पे जो झुरमुट है पेड़ों का, मैं नीचे नहीं उतर सकता, सुबह सुबह का टाइम है, सांप वगैरह हो सकते हैं। तो इसमें मुझे एक पेड़ दिखाई दे रहा है जिसकी जड़ अगर निकाल के, कौन से दिन निकालना है उसका शुभ मुहूर्त वो मैं अगले वीडियो में बताऊंगा निकालते हुए। आज मैं इतनी जानकारी दे दूं कि ये जो आप देख रहे हैं ना झुरमुट, ये जो मैं आपको दिखा रहा हूं, यहां पर ये आगे उसी में एक पेड़ है, उसकी जड़ निकाल के अगर किसी व्यक्ति के चाहे कमर में दर्द है, चाहे डिस्क स्लिप हो गई है, या पिंडलियों में दर्द है, जोड़ों में दर्द है, घुटनों में दर्द है, टखनों में दर्द है, समस्त वात रोगों में अगर उस जड़ को रोगी के सामने दिखा दो, केवल तीन दिन उस जड़ को दिखाने मात्र से पुराने से पुराना Sciatica, Arthritis, Gout, जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द गायब हो जाएगा। ना दवा खिलाने की ज़रूरत, ना मालिश करने की ज़रूरत और ना ताबीज बांधने की ज़रूरत। केवल जड़ को दिखाने मात्र से समस्त शारीरिक दर्द दूर हो जाएँगे। तो मैं आज दिखा नहीं रहा हूँ किसी कारणवश, क्योंकि मैं नीचे उतर नहीं सकता। सुबह साढ़े छह बजे हैं, मैं नीचे नहीं उतर सकता। बड़े सीक्रेट आया हूँ, बड़े गुप्त ढंग से आया हूँ इधर, ताकि लोग देख ना सकें। बहुत ही गोपनीय वह पौधा है और इस झुरमुट में है वो। तो मित्रों, मैं अगले वीडियो में उसको निकालते हुए और उसका कैसे प्रयोग करना है, कैसे उसको दिखा के समस्त शारीरिक दर्दों को निकाला जा सकता है बताऊँगा। तो तब तक के लिए आप मेरा ये चैनल सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों को शेयर करना ना भूलें। इसी के साथ नमस्कार, नेत्रपाल दुर्गादास KUSHWAHA कल्याण।